हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? होप आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे और आप लोगों की पढ़ाई भी बहुत ही बढ़िया चल रही होगी। तो आज तो कुछ स्पेशल है, आज है धनतेरस, ठीक है, अ, दिवाली से एक दिन पहले का उत्सव, ठीक है। तो आप सभी को हैप्पी धनतेरस। धनतेरस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। माता रानी आप लोगों की सभी इच्छाएँ पूरी करे। अ, आप ऐसे ही आगे बढ़ते रहो, हमेशा दिन दोगुना रात चौगुनी चौगुनी तरक्की करो, आगे बढ़ो और मेरा भी नाम रोशन करो। तो थोड़ा सा तो स्पेशल कुछ होना चाहिए था ना। चलिए, खूब मीठे मीठे पकवान खाएँ, खूब मीठे मीठे पकवान खाएँ, सेहत में चार चाँद लगाएँ। खूब मीठे मीठे पकवान खाएँ, सेहत में चार चाँद लगाएँ। लोग तो सिर्फ चाँद पर गए हैं, लेकिन आप उससे भी ऊपर जाएँ। हैप्पी धनतेरस बच्चों। चलिए, आज तो स्पेशल है, एक और हो जाए। चलिए, दिलों में खुशियाँ, घर में सुखों का वास हो, दिल में खुशियाँ, घर में सुख का वास हो, हीरे मोतियों से आपका ताज हो, मिटे दूरियाँ और सब आपके पास हो, ऐसा धनतेरस आपका इस साल हो। धनतेरस की हार्दिक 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 शुभकामनाएँ। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम अपने आज के आ, क्लास ट्वेल्थ के आ, हमारे हमारा ये वाला थर्ड लेक्चर है जिसमें हम पढ़ने वाले हैं Sexual Reproduction. फर्स्ट जो हमारा लेक्चर था जिसमें मैंने बता दिया हुआ था कि लाइफ स्पैन क्या होता है और लाइफ और साथ ही साथ रिप्रोडक्शन क्या होता है, उसके कितने टाइप्स होते हैं। कल वाले लेक्चर में यानी कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाले लेक्चर में हम लोगों ने ये भी डिस्कस कर लिया हुआ था कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में कंप्लीट नॉलेज कल हमने ले ली। तो आज हम बढ़ते हैं, आज हम आते हैं अपने न्यू टॉपिक पे जिसका नाम है Sexual Reproduction. ठीक है, चलिए एक चीज आपको मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं, एक छोटा सा पॉइंट है जो कि लोग में थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है। ठीक है, देखिए जो नॉर्मल स्टूडेंट्स होते हैं या फिर जो क्लास टेंथ तक पढ़े हुए होते हैं या फिर जो नहीं जानते हैं, ठीक है, वो कुछ लोगों वो कुछ चीज़ों का मतलब एकदम सेम बताते हैं, उनको लगता है कि सारा चीज़ सेम है। ठीक है, जैसे कि एक हो गया रिप्रोडक्शन, ठीक है, दूसरा हो गया फर्टिलाइजेशन, ठीक है, तीसरा हो गया सेक्सुअल इंटरकोर्स, या फिर जिसको नॉर्मल लैंग्वेज में सेक्स बोलते हैं, ठीक है, फिजिकल रिलेशन। तो जो नॉर्मली स्टूडेंट्स होते हैं या फिर जो डिटेल में उस चीज़ को नहीं जाने हुए होते हैं, उनको लगता है कि ये, ये सेम है, but they are not same, they all are different, ठीक है। क्या डिफरेंट है हम आगे जान लेंगे अभी वाले लेक्चर में। चलिए, तो ये है Sexual Reproduction. Reproduction मैंने बता दिया हुआ था, एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसके, जिस प्रोसेस के दौरान, जिस प्रोसेस के द्वारा कोई ऑर्गेनिज्म अपने ही जैसे संतान की उत्पत्ति करता है, चाहे उसमें गैमेट का फ्यूजन हो या फिर गैमेट का फ्यूजन ना हो, दोनों ही तरीके से वो उत्पत्ति कर सकता है। जिसमें गैमेट का फ्यूजन नहीं होता है उसको बोला, बोले हुए थे हमने एसेक्सुअल Reproduction, लेकिन जिसमें गैमेटिक फ्यूजन होता है उसको बोलते हैं Sexual Reproduction, ठीक है। तो इसका भी यदि आपको डेफिनेशन लिखना हो, सिंपली आप क्या लिखोगे, the process of Reproduction. Comfortable हो आप लोग इसमें? चलिए ठीक है। हाँ, the process of reproduction in which an organism produces their, their young ones, जिसको बोलते हैं ऑफस्प्रिंग, यानी कि संतान, similar to itself, similar to itself by involvement of gametic fusion, ठीक है। यानी कि, आ, आ, this process is known as sexual Reproduction, ठीक है, यानी कि रिप्रोडक्शन का वैसा प्रोसेस जिसमें एक organism ठीक अपने ही जैसे संतान को जन्म देता है, उसकी उत्पत्ति करता है by involvement of gametic fusion. इसमें गैमेटिक का, गैमीट का फ्यूजन होता है, यानी कि male and female both sex are required, ठीक है, यानी कि जिसमें मेल और फीमेल दोनों सेक्स का रिक्वायरमेंट होगा। और आप लोग को पता होगा कि मेल का जो गैमीट होता है उसको क्या बोलते हैं, स्पर्म, जिसको हिंदी में बोलते हैं शुक्राणु, ठीक है। एंड फीमेल का जो गैमीट होता है उसको बोलेंगे, उसको बोलते हैं ओवम, जिसको हिंदी में आप लोग पढ़े होंगे अंडाणु, ठीक। चलिए, तो ये होता है रिप्रोडक्शन, ठीक है। अब देखिए रिप्रोडक्शन के अंदर भी कुछ प्रोसेसेस होते होंगे, तो कौन-कौन से प्रोसेस होते हैं उसके बारे में आगे जानते हैं, ठीक है। एक स्टेप होता है रिप्रोडक्शन में, तो कौन-कौन सा होता है हम आगे देखते हैं। देखिए सबसे पहले क्या होता है, गैमीटोजेनेसिस, गैमीटोजेनेसिस, ठीक है, यानी कि गैमीट। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है गैमीटो मतलब गैमीट और जेनेसिस मतलब फॉर्मेशन। वैसे यही टॉपिक आगे भी पढ़ाऊंगा, ठीक है, तो आगे डिटेल में लिखवा भी दूंगा, यहाँ पे बस समझा देता हूँ। तो गैमीटो मतलब गैमीट और जेनेसिस मतलब फॉर्मेशन। जैसे कि मेल का गैमीट है स्पर्म और फीमेल गैमीट है ओवम, तो मेल में स्पर्म का बनना और फीमेल में ओवम का बनना, इसको क्या बोलेंगे, गैमीटोजेनेसिस, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है, गैमीटोजेनेसिस, यानी कि मेल के बॉडी में स्पर्म बनेगा और फीमेल के बॉडी में फीमेल वाला गैमीट ओवम बनेगा। अब जब गैमीट का फॉर्मेशन हो जाएगा तो गैमीट के फॉर्मेशन के बाद होता है इनसेमिनेशन, यानी कि मेल और फीमेल के बीच जब फिजिकल रिलेशन होगा, शारीरिक संबंध होंगे, तो उस टाइम में मेल का जो गैमीट होगा वो फीमेल के बॉडी में ट्रांसफर होगा, यानी कि गैमीट ट्रांसफर को बोलते हैं इंसेमिनेशन, ठीक है। तो गैमेटोजेनेसिस, गैमेट के फॉर्मेशन के बाद क्या होगा, इंसेमिनेशन, यानी कि गैमेट का फॉर्मेशन, ठीक है। अब देखिए, अब जब गैमेट का फॉर्मेशन हो जाएगा, अब क्या होगा, मेल और फीमेल के बीच जब सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ था, इंसेमिनेशन हुआ, यानी कि गैमेट का ट्रांसफर भी हो गया। अब जब मेल का गैमेट फीमेल के पास पहुँच गया है, फीमेल गैमेट के पास, तो उन दोनों गैमेट के अंदर में क्या होगा, दोनों मिलेंगे, जिस प्रोसेस को बोलते हैं फर्टिलाइजेशन, जिसको आपने हिंदी में पढ़ा होगा निषेचन, ठीक है। अब देखिए, जब फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, अब क्या होगी, जो फीमेल होगी वो होगी प्रेग्नेंट, ठीक है। तो अगला स्टेप क्या होगा, प्रेगनेंसी, ठीक है, या फिर इसी को बोलते हैं गेस्टेशन, या फिर इसी को बोलते हैं एम्ब्रायोनिक डेवलपमेंट, एम्ब्रायोनिक डेवलपमेंट, ठीक है। अब जब प्रेगनेंसी होगा तो ऑब्वियसली प्रेगनेंसी के बाद क्या होगा, जो बच्चा नौ महीने का हो गया, ठीक है, यानी कि आफ्टर नाइन मंथ, तब उसका क्या होगा, डिलीवरी, जो कि हम नॉर्मल लैंग्वेज में पढ़ते हैं एंड बायोलॉजी में आप पढ़ोगे, इसी डिलीवरी को बोला जाता है पार्चुरेशन, ठीक है। और ये जो कंप्लीट स्टेप होता है, ये कंप्लीट स्टेप का मतलब होता है Reproduction. तो अब आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे जो मैंने बोला Reproduction अलग है। सबसे पहले क्या होता है, सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है, यानी कि सेक्स होता है। देन मेल और फीमेल का गैमेट आपस में मिलता है, जिसको फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। और फर्टिलाइजेशन के बाद प्रेगनेंसी होती है। प्रेगनेंसी के बाद जब बच्चा जन्म ले लेता है, तो जब तक बच्चा जन्म ना ले तब तक हम ये नहीं बोलेंगे कंप्लीट Reproduction हुआ। जब बेबी का बॉर्न हो जाता है, जब बच्चा जन्म ले लेता है, तब ये बोला, तब ये हम ये बोलेंगे कि इसमें सक्सेसफुली Reproduction हो गया, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ था, जैसे तीन होते हैं, इनफर्टाइल मेल का, इनफर्टाइल, अ, ह्यूमन कपल हो गए, फिर म्यूल्स हो गए, वर्कर हनी भी हो गई, इन लोगों में ये लोग बच्चे पैदा नहीं कर पाती है, ठीक है। लेकिन जो नॉर्मल है, जिनमें बच्चे पैदा हो पाते हैं, तो शुरू से लेकर जो लास्ट तक पूरा कंप्लीट प्रोसेस होता है, उसको बोलते हैं कि इसमें Reproduction हो पाया, ठीक है। चलिए ये हो गया। अब हम, अब हम पढ़ते हैं इवेंट्स के बारे में, ठीक है। कौन-कौन से इवेंट्स होते हैं, इवेंट्स इन Sexual Reproduction, ठीक है, यानी कि Sexual Reproduction में कौन-कौन से इवेंट्स होंगे अब जरा उनके बारे में देख लेते, ठीक है। ये हो गया इवेंट्स इन Sexual Reproduction, ठीक है। अब देखिए इसमें टोटल तीन इवेंट होते हैं। देखिए ये जो मैंने, अ, बताया ये वाला, ठीक है, ये वाला, इसको बोलते हैं प्री फर्टिलाइजेशन, ठीक। दूसरा इवेंट होता है फर्टिलाइजेशन, ठीक है, और उसके बाद का जो ये प्रोसेस होता है इसको बोलते हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन, ठीक है, इसको बोलते हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन। चलिए तो अब इवेंट्स पे आते हैं। तो जो इवेंट है Sexual Reproduction में, जो इवेंट होता है वो टोटल तीन इवेंट होते हैं, ठीक है, टोटल तीन इवेंट होते हैं, जिनमें से पहला का नाम है प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट, ठीक है, दूसरे का नाम है फर्टिलाइजेशन और तीसरे का नाम है पोस्ट फर्टिलाइजेशन, ठीक है। यानी कि फर्टिलाइजेशन प्री, प्री का मतलब ही होता है पहले, ठीक है, प्री का मतलब ही होता है पहले। तो फर्टिलाइजेशन से जो पहले इवेंट होगा उसको ऑब्वियसली क्या बोलेंगे, प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट, जिसमें दो इवेंट आएगा, एक गैमीटोजेनेसिस और दूसरा आएगा इनसेमिनेशन, ठीक। <clears throat> जो फर्टिलाइजेशन वाला इवेंट होगा जिसमें fusion of male and female gamete होता है उसको बोलते हैं फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन दो प्रकार का होता है, इंटरनल और एक्सटर्नल।
ठीक है, इसके बारे में भी आगे बताएंगे। उसके बाद पोस्ट फर्टिलाइजेशन, जिसमें कि मैंने बताया कि एक हो गया प्रेगनेंसी, जिसको मैंने बोला कि गेस्टेशन भी बोलते हैं या फिर एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट भी बोलते हैं, और दूसरा है डिलीवरी ऑफ बेबी यानी कि पार्चुरेशन। ठीक है, अब हम एक एक के बारे में डिटेल में डीप में आगे पढ़ते हैं, बढ़ते हैं, देखते हैं क्या क्या होता है। चलिए पहला हम पढ़ते हैं प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट। ठीक है, यानी कि जो इवेंट फर्टिलाइजेशन से पहले होता है उसको क्या बोलते हैं, पहले हम वो पढ़ लेते हैं। ठीक है, तो देखिए प्री फर्टिलाइजेशन किसको बोलेंगे, सॉरी मैंने बता ही दिया कि फर्टिलाइजेशन से पहले उसको pre fertilization event. Pre fertilization event में पहला वाला कौन सा था, पहले वाला गैमीटोजेनेसिस। लिखते भी चलिएगा या फिर स्क्रीनशॉट लेते हुए चलिएगा, जब तक नहीं लिखिएगा आगे नहीं बढ़ पाइएगा। चलिए गैमीटोजेनेसिस, तो gameto means gamete, genesis means formation. तो यदि हमें डिफाइन करना हो तो कैसे डिफाइन करेंगे, the process of formation of gamete is known as gametogenesis. <clears throat> यानी कि गैमीट का फॉर्मेशन क्या बोलेंगे, गैमीटोजेनेसिस। ठीक है, अब देखिए गैमीटोजेनेसिस दो प्रकार के होते हैं। ठीक है, एक को बोलते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस, और दूसरा होता है ऊजेनेसिस। इधर एक और नोट पॉइंट एक याद रखिएगा, वो नोट पॉइंट कौन सा है कि जो वहां पे गैमेटोजेनेसिस का प्रोसेस, तो स्पर्म इन मेल और ओवम इन फीमेल, यानी कि मेल में स्पर्म बनता है और फीमेल में ओवम। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया कि गैमेटोजेनेसिस दो टाइप के हैं, एक है स्पर्मेटोजेनेसिस और दूसरा है ओजेनेसिस। ठीक, तो स्पर्मेटोजेनेसिस को डिफाइन करना हो तो क्या बोलेंगे, the process of formation of sperm, bracket में लिख दो, in male is known as spermatogenesis, ठीक है। यानी कि मेल का, मेल के शरीर में स्पर्म का बनना, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है। वहीं यदि बात करें ऊजेनेसिस की, ठीक है, वहीं यदि बात करें ऊजेनेसिस की, तो ऊजेनेसिस में सेम क्या होगा, सेम वही definition, the process of formation of ovum in female is known as oogenesis, is known as oogenesis, ठीक है। यानी कि यहाँ पे लिख दिया मैंने क्लियरली, गैमेटोजेनेसिस दो प्रकार के, स्पर्मेटोजेनेसिस और ऊजेनेसिस। स्पर्मेटोजेनेसिस किसको बोलेंगे, जिसमें स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, ऑब्वियसली स्पर्म मेल नहीं बनेगा, फीमेल में तो बनेगा नहीं, तो आ, the, the process of formation of sperm is known as spermatogenesis and oogenesis the process of formation of ovum, obviously ये मेल में बनता है तो in female, in female is known as oogenesis, ठीक है। तो ये हो गया हमारा <clears throat> प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट में गैम-, पहला है गैमेटोजेनेसिस, ठीक है। <clears throat> दूसरा क्या बताया गया था, इनसेमिनेशन, यानी कि मेल गैमीट का फीमेल के बॉडी के अंदर ट्रांसफर करना, इस प्रोसेस को बोलते हैं इनसेमिनेशन, ठीक है। तो इसको कैसे डिफाइन करेंगे, the process in which transfer of male gamete, जिसको बोलते हैं sperm, takes place in female genital tract is known as insemination. यानी कि जब मेल और फीमेल के बीच में सेक्सुअल इंटरकोर्स हो रहा होता है, ठीक है, जब उनमें शारीरिक संबंध फिजिकल रिलेशन हो रहा होता है, तब जब मेल का गैमीट फीमेल के बॉडी के अंदर ट्रांसफर होता है तो उसी प्रोसेस को बोलते हैं इंसेमिनेशन। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, जो कि हमारा दूसरा इवेंट है, जो कि है, तो बी कर देते हैं। दूसरा इवेंट है हमारा फर्टिलाइजेशन। इसमें कोई कुछ चेंज नहीं करना, सिंपल सा बड़ा ही यूनिक डेफिनेशन है इसका। वो क्या है तो याद रखिएगा, वो डेफिनेशन है fusion of male and female gamete is known as fertilization. यानी कि जो मेल और फीमेल गैमीट का फ्यूजन होता है उसी प्रोसेस को बोलते हैं फर्टिलाइजेशन। ठीक है, अब फर्टिलाइजेशन मैंने बता दिया है कि it is of two types, एक होता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन और एक होता है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। ठीक है, तो चलिए पहला हम बात करते हैं इंटरनल की। ठीक है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन क्या होता है? इंटरनल फर्टिलाइजेशन, ठीक है, so the process of fertilization in which fusion of male and female gamete takes place inside the body या फिर और female genital tract is known as Internal fertilization, example humans, cow, dog, ETC. ठीक है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता क्या है कि ऐसा फर्टिलाइजेशन का ऐसा प्रोसेस जिसमें जो फ्यूजन ऑफ होता है ना, fusion of male and female gamete, male और फीमेल गैमीट का जो फ्यूजन होता है ना, वो फ्यूजन कहाँ पे होता है? इन मतलब अंदर, तो inside the body is known as internal fertilization. जैसे कि हम लोगों में, हम लोगों में इन द सेंस कि ह्यूमन मेल में नहीं, ह्यूमन फीमेल में, क्योंकि ऑब्वियसली फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होता है? फीमेल के शरीर के अंदर ना, तो वो फीमेल, फीमेल में, तो फर्टिलाइजेशन का वैसा प्रोसेस जिसमें मेल और गैमीट का, मेल और फीमेल गैमीट का जो फ्यूजन होता है वो बॉडी के अंदर में होता है, या फिर कह सकते हैं कि फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट में होता है, जिसको क्या बोलते हैं? इंटरनल फर्टिलाइजेशन। जैसे कि ह्यूमन हो गए, काउ हो गया, डॉग हो गया, ईटीसी। तो इन सब में क्या होता है? इंटरनल फर्टिलाइजेशन। ठीक है, अब हम दूसरा देखते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, ठीक है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता क्या है ये जान लीजिए। पहले डेफिनेशन लिख लीजिए क्योंकि crash course है और बोर्ड का एग्जाम बहुत पास है। The process of fertilization in which male, in which fusion of male and female gamete takes place outside the body is known as external fertilization. Example fish, मछलियां, ईटीसी। ठीक, तो देखिए external fertilization, X X X X, बड़ा सुने होंगे, ठीक ठीक है। एक्स के साथ फिर से मिलना, एक्स के साथ मीटिंग, ठीक है, एक्स के साथ ब्रेकअप कैसे हुआ था, ठीक है, एक्स के साथ फिर से पैचअप, बहुत सारे वीडियोस भी आता होगा, सुनते होंगे। तो एक्स चली गई मतलब बाहर हो गई, तो एक्स का मतलब ही होता है चचा बाहर, ठीक। फर्टिलाइजेशन यानी कि फर्टिलाइजेशन का वैसा प्रोसेस जिसमें मेल और फीमेल गैमीट का फ्यूजन बॉडी के बाहर होता है, उसको बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। जैसे कि मछलियाँ, होता क्या है देखिए, जैसे कि मान लीजिए कि पानी है, ठीक है, पानी है। अब पानी में क्या होती है, मछलियाँ तैर रही है, मछलियाँ तैर रही है, ठीक है। अब क्या होगा, जो फीमेल वाली मछली होगी वो अपना ओवम क्या करेगी, उस पानी में ही कहीं पे गिरा देगी, ठीक है। अब उधर से कोई फिर मछली भाई साहब आ रहा है, मछला मछली, ठीक है, वो मछ-, मछला भाई साहब आ रहा है, मेल वाला मछली, ठीक है। अब उसने क्या किया, अपना स्पर्म यानी कि अपना मेल गैमीट वहाँ पे छोड़ दिया। अब वहाँ पे जो, वहाँ पे जो फीमेल गैमीट छोड़ी हुई थी और यहाँ पे मेल गैमीट, तो दोनों मेल गैमीट क्या हुआ, बाहर में मिल रहा है, बॉडी के बाहर में मिल रहा है। अब क्या होगा, जब वो बॉडी के बाहर में मिल रहा है, अब वहीं फीमेल वाली मछली आएगी और वो वाला जो जाइगोट बन गया हुआ था उसको खा लेगी, यानी कि अपने, उसको अपने अंदर डाल लेगी, जिससे कि वो प्रेग्नेंट हो जाएगी और फिर बाद में अपने बच्चे को जन्म देगी, ठीक है। तो इसको बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। फटाफट से इसको नोट कर लीजिए। चलिए हो गया, चलिए हो गया यहाँ पे फर्टिलाइजेशन। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट इवेंट पे, जिसका नाम है पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट, ठीक है। फर्टिलाइजेशन के बाद में होने वाली घटनाएँ, ठीक है। तो देखिए, जैसे कि ये होता है एक स्पर्म, ठीक है, ये क्या है, एक स्पर्म भाई साहब, ठीक है, हिंदी में शुक्राणु।
यहाँ पे है ओवम, ठीक है, अंडाणु, शुक्राणु और अंडाणु दोनों मिलेंगे आपस में और मिल करके बनाएंगे जाइगोट, ठीक है। मिलकर जो स्ट्रक्चर बनता है उसको बोलते हैं जाइगोट, जिसको याद रखिएगा, ठीक है। तो हम वही वाले पे आते हैं, पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट, ठीक है। तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में सबसे पहले क्या होता है, जाइगोट फॉर्मेशन, ठीक है। और उसी में या फिर उसके बाद कह सकते हैं दूसरा हो, नेक्स्ट होता है एम्ब्रायोजेनेसिस, ठीक है। और एम्ब्रायोजेनेसिस किसको बोलते हैं, एम्ब्रियो मतलब डेवलपिंग बेबी, जो बच्चा अभी पेट में पल रहा है, ठीक है, जब उसका निर्माण हो रहा होता है तो उसको बोलते हैं एम्ब्रायोजेनेसिस, ठीक है। लिख सकते हो the process, the process embryogenesis, ठीक है, embryogenesis. Embryo means developing baby, genesis means formation. क्या बोलेंगे, the process of develop, development, the process of formation भी कह सकते हो, the the process of formation या फिर डेवलपमेंट ऑफ बेबी जो कि अभी पेट में है, is known as embryogenesis, ठीक है। और जब एम्ब्रायोजेनेसिस हो जाता है तो आफ्टर नाइन मंथ्स होता है पार्चुरेशन, ठीक है। पार्चुरेशन का भी डेफिनेशन लिख लीजिए, the process of delivery of baby is known as parturition, ठीक है। फिर जब बच्चा जन्म ले लेगा तो फिर वहीं फिर बड़ा होगा, उसी में स्टेज आएगा। जैसे हम, जैसे मैंने बताया हुआ था कि लाइफ साइकिल जैसे होता है, सॉरी जैसे, अ, लाइफ स्पैन था, वैसे ही क्या होता है, एक लाइफ साइकिल होता है। लाइफ साइकिल में क्या होता है कि जब बच्चा पेट में होता है तब उसको एम्ब्रियो या फिर फीटस कहते हैं, ठीक। फिर जब बच्चा जन्म लेता है तब उसको इन्फेंट या फिर चाइल्ड कहते हैं, ठीक। जब वो टीनेज में आता है तब उसको यंग या फिर टीनेजर बोलते हैं। जैसे teen, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, यानी कि तेरह से लेकर के अट्ठारह उन्नीस साल तक का जो लड़का होता है उसको बोलते हैं टीनेजर, ठीक है। तो वो यंग एज में आता है। यंग एज में आने के बाद उसके बाद वो एडल्ट होता है, ठीक है, एडल्ट होता है, कुछ बनता है, डॉक्टर, इंजीनियर, जो भी उसको बनना होता है, ठीक है। जो कुछ नहीं पढ़ता वो भी कुछ ना कुछ बनता ही है। उसके बाद जब वो एडल्ट एज में आता है, कुछ पढ़ने के बाद फिर शादी वादी, फिर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घर की, पूरी फैमिली की, ठीक। उसके बाद एडल्ट के एज के बाद वो ओल्ड होता है, बूढ़ा होता है, और बूढ़ा होने के बाद उसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। क्योंकि मैंने बताया हुआ था कि we all are mortal. Mortal का मतलब होता है मरणशील, यानी कि जिसका मरना एक निश्चित होता है। नो वन इज इमॉर्टल, याद रखिएगा। एक चलिए भी पॉइंट लिख ही देता हूँ, no one is immortal except single celled organism, ठीक है। जो मूवी में सुने होगे ना, अमर हो जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता, कोई अमर नहीं है, ठीक है, एक्सेप्ट सिंगल सेल्ड organism. क्यों? क्योंकि सिंगल सेल organism जैसे कि अमीबा, वो क्या करते हैं, उनका बॉडी अपने आप डिवाइड होता है। जैसे कि मैंने बताया हुआ था कि अमीबा वाला ही, ठीक है, कि ये मान लीजिए कोई अमी, sorry I am so sorry, मान लीजिए कि ये कोई अमीबा है, ठीक है, ये कोई अमीबा है। अब इसी, यही अमीबा क्या हो रहा था, इसी का पूरा बॉडी डिवाइड होकर के, इसी का पूरा बॉडी डिवाइड होकर के दो अमीबा बना रहा था, ठीक है। तो वो क्या होते हैं, मरते नहीं हैं, सिर्फ अपने आप अपने बॉडी को डिवाइड करके वहाँ से नए organism में वो कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। अब चलिए।
On the basis of zygote, on the basis of zygote organism is three types. कौन कौन से? पहला टाइप होता है ओविपेरस, ठीक है, ओवी। अब ओविपेरस का मतलब क्या होता है? Which lay egg, which lay egg, ठीक। ले का मतलब देना और एग का मतलब तो अंडा पता ही है, ठीक है। तो जो अंडे देते, जो अंडे, जो एनिमल्स अंडे, देखो अब कोई आपसे पूछ सकता है जैसे तीन टाइप कौन कौन से है, ओवीपेरस, वाइवीपेरस और ओवो वाइवीपेरस, ठीक है। तो आ, ये क्या तुम ओवो ओबी ओवी तुम इनमें से कौन से हो, ठीक है। किसी मेल से पूछ दिया तो सिंपल बोलना हम इनमें से कुछ भी नहीं है। क्यों? क्योंकि ओवीपेरस, वाइवीपेरस या फिर ओवो वाइवीपेरस, ठीक है, ये फीमेल ही हो सकती है ऑब्वियसली, मेल थोड़ी ना प्रेग्नेंट होता है जो मेल ये होगा, ठीक है। तो ओवीपेरस किसको बोलते हैं? जो अंडे देता है, जैसे मुर्गी होती है ना, अंडे देती है, अंडे से बच्चा निकलता है, तो उनको बोलेंगे ओवीपेरस, ठीक है। जब दूसरी बात करेंगे वाइवीपेरस, ठीक है, which which directly give birth their offspring, ठीक है, जो अपने बच्चे को डायरेक्टली जन्म देती है उसको बोलते हैं वाइवीपेरस, ठीक है। जैसे कि ह्यूमन फीमेल्स, ठीक है, जो ह्यूमन की जो फीमेल्स होती है उनमें क्या होता है कि उनमें कोई अंडा उंडा नहीं, सीधा डायरेक्टली बच्चे का जन्म होता है, ठीक है। अब देखिए, एक आप लोगों को कहीं पे नहीं पढ़ाया गया होगा या फिर आप लोग नहीं पढ़े होगे, ये पढ़ाया भी नहीं जाता, बट एक फिर भी मैं नॉलेज के लिए बता देता हूँ, ठीक है। एक होता है ओवो वाइवीपेरस। अब देखिए इसमें ओवो वाला भी है और वाइवी वाला भी है, ऑब्वियसली दोनों से रिलेटेड होता होगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें मिक्स एग, अंडा तो बनता है, अंडा बनता है, ठीक है, लेकिन which hatches internally and gives birth to their offspring, ठीक है। यानी कि जिसमें एग तो बनता है, लेकिन जैसे इसमें क्या होता है, एग बनता है और बाहर में आता है, ठीक है, विच इंटर हैचेज इंटरनली, ठीक है। तो इसमें देखिए ओविपेरस में जो अंडा बन, जैसे मुर्गी, मुर्गी अंडे अंडे देती है, फिर वो बाहर में, ठीक है, मुर्गी के पेट से बाहर में जब वो अंडा होता है उसके बाद वो अंडा फटता है, उसमें से मुर्गा मुर्गी जो भी चूजा निकलना होता है वो निकलता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, अंडा बनता तो है, ठीक है, फीमेल के बॉडी में अंडा बनता है, ठीक, लेकिन अंडा बाहर में नहीं, बाहर में नहीं, हैचेस का मतलब होता है टूटना, अंडा, वो अंडा बाहर में नहीं टूटता है, वो अंडा फीमेल के शरीर के अंदर में ही टूट जाता है और वो फीमेल जो होती है वो डायरेक्टली बच्चे को जन्म देती है। तो उसमें ये ओवी वाला भी पार्ट आ गया और वाईबी वाला भी पार्ट आ गया, तो उसको बोलते हैं ओवो वाईबी पेरस। चलिए फटाफट इसको नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हो गया। चलिए एक नोट पॉइंट याद रखिएगा, एक होता है यूनिसेक्सुअल, ठीक है, यूनिसेक्सुअल, और एक होता है बाई सेक्सुअल, ठीक है, बाई सेक्सुअल, यूनिसेक्सुअल और दूसरा होता है बाई सेक्सुअल, ठीक है। देखिए यूनि, यूनि का मतलब ही होता है one and sex means sex, या तो वो मेल होगा या फिर वो फीमेल होगा, ठीक है। तो both sexes, both sexes are in different organism, ठीक है, यानी कि जो दोनों सेक्स होता है वो अलग-अलग बॉडी में होता है, मेल अलग फीमेल अलग, उसको बोलते हैं यूनिसेक्सुअल, ठीक है। जो बाइसेक्सुअल, बाई का मतलब दो, सेक्सुअल यानी कि both sexes are in same body, यानी कि वही मेल भी होता है एंड वही फीमेल भी होता है, जिसको बोलते हैं बाइसेक्सुअल, ठीक है। एक नोट पॉइंट और है जिसको याद रखिएगा, स्ट्रॉबिलेंथस कुंथियाना, ठीक है, और एक है बम्बू स्पेशीज के बारे में, बम्बू स्पेशीज के बारे में, ठीक है। एक है स्ट्रॉबिलेंथस कुंथियाना और एक है बम्बू स्पेशीज के बारे में। ये कितने टाइम में फ्लावर करती है और ये कितने टाइम में फ्लावर करता है, ये करती है, ये हो, ये हुआ आपका एस डब्ल्यू, एक दो ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। ये और ये दो ऑब्जेक्टिव आपका एस डब्ल्यू होगा, जो कि आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताएंगे, ठीक है, जिससे कि मुझे पता भी तो चले कि आप लोग पढ़ रहे हो या फिर नहीं पढ़ रहे हो, ठीक है। मैं वीडियो शूट करके भेज देता हूँ, बट आप लोग पढ़ रहे हो नहीं पढ़ रहे हो, यहीं से तो पता चलेगा कि मैं बीच में पूछूंगा कि आ, कल मैंने क्या पढ़ाया था, क्या एस डब्ल्यू था, ठीक है। तो ये रहेगा आपका एस डब्ल्यू, इसको आ, याद रखिएगा, ठीक है। बाकी हमारा लेक्चर खत्म हो चुका है एंड हमारा जो चैप्टर है, चैप्टर फिनिश्ड, चैप्टर फिनिश्ड। तो उसके बाद क्या करना होता है सभी को पता है, वीडियो को लाइक करना होता है, ठीक है, और उसके बाद कमेंट करना होता है। यार आप लोग लेकिन कमेंट नहीं करते यार, बड़ा दुख होता है। कमेंट करोगे तब पता चलेगा कि हाँ कौन कौन क्लास कर रहे हो, कौन कौन क्लास नहीं कर रहे हो। एक समझ लो कमेंट आप लोगों का अटेंडेंस है, ठीक है, जिससे मुझे पता भी तो चले कि कौन कौन क्लास कर रहे हो, नहीं कर रहे हो, किस स्टेट से कर रहे हो, किस सिटी से कर रहे हो, मुझे भी अच्छा फील होगा। तो डेफिनेटली आप कमेंट भी कीजिए, ठीक है, अपने दोस्तों को वीडियो शेयर भी कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट देख सके, ठीक है। साथ ही साथ जो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चलिए तो हमारा आज का लेक्चर ख़त्म। Thank you so much everyone and happy Dhanteras and also happy Diwali in advance, ठीक है। Thank you so much. चलिए कल मिलते हैं आप।